पोस्ट ऑफिस बचत खाता यानी एक ऐसा खाता जिसके अंदर आपको दस तरह के फायदे मिलेंगे और दस तरह की सुविधाएँ भी मिलेगी। नमस्कार, मैं हूँ आपका Postal Dost. सबसे पहले बात करें खाते को खुलवाने के लिए कितने पैसे चाहिए, तो आप पाँच सौ रुपये से इस खाते को खुलवा सकते हैं और आपको यह बैलेंस मेंटेन भी करना होगा, यानी कि पाँच सौ रुपये से नीचे आप विड्रॉल नहीं कर पाएंगे। मैक्सिमम अमाउंट की यहाँ पर कोई लिमिट नहीं है। साथ ही यहाँ पर किसी प्रकार का कोई टीडीएस नहीं काटा जाएगा। अकाउंट को आप सिंगल और जॉइंट दोनों ही कंडीशन में खुलवा सकते हैं। जॉइंट अकाउंट यहाँ पर ए और बी दो टाइप के खुलते हैं। साथ ही यह खाता आप किसी भी पोस्ट ऑफिस के अंदर खुलवा सकते हैं। चलिए बात करते हैं पोस्ट ऑफिस बचत खाते की दस फैसिलिटीज के बारे में। सबसे पहले जो बड़ी सुविधा मिलती है वह यह है कि आप किसी भी पोस्ट ऑफिस स्कीम के अंदर यदि पैसा निवेश करना चाहते हैं, पैसा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको पोस्ट ऑफिस बचत खाते की जरूरत पड़ती है और उसके थ्रू ही आप M I S, T D, N S C, K V P के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। यदि आप पोस्ट ऑफिस की बचत खाते पर नेट बैंकिंग ले लेते हैं तो वहां से आपको सारी सुविधाएं ऑनलाइन भी मिल जाती है। इसके अलावा पोस्ट ऑफिस के बचत खाते पर आपको एटीएम की फैसिलिटी मिलती है। वह एटीएम कार्ड आप किसी भी बैंक के एटीएम के अंदर यूज ले सकते हैं। साथ ही यहाँ पर सीटीएस चेकबुक आपको मिल जाती है, जो कि कहीं भी काम में आप ले सकते हैं। इसके अलावा आपको नेट बैंकिंग की सुविधा मिलती है और साथ ही आपको मोबाइल बैंकिंग की सुविधा भी यहाँ पर फ्री में मिल जाती है। इन दोनों ही सुविधाओं का कोई चार्ज यहाँ पर आपसे नहीं लिया जाता है और बहुत ही आसान तरीके से इसको आप चला सकते हैं। आधार डीबीटी के माध्यम से आप कोई भी सरकारी पैसा इस खाते के अंदर प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अटल पेंशन योजना, जो कि एपीवाई के नाम से जानी जाती है, वह भी आप इस खाते पर सुविधा ले सकते हैं। इसके अलावा प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, जो कि बीस रुपए में दो लाख का एक्सीडेंटल कवर देती है, वह भी सुविधा आप इस पर ले सकते हैं। इसके अलावा पीएम जेजेबीवाई की सुविधा भी आपको इस खाते पर मिल जाती है। साथ ही पिछले साल पोस्ट ऑफिस के बचत खाते पर नेफ्ट और आरटीजीएस की सुविधा शुरू हो गई थी और पोस्ट ऑफिस के बचत खाते के भी ifsc code आ गए थे। तो इसके माध्यम से आप किसी को भी नेफ्ट और आरटीजीएस भेज भी सकते हैं और किसी भी बैंक के माध्यम से यहाँ पर पैसा मंगा भी सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि आपको ऐसी ही जानकारी समय पर मिलती रहे। बात करें POSB के सात Benefits की, तो यहाँ पर आप पोस्ट ऑफिस के बचत खाते को India Post Payments Bank के खाते से लिंक करके उसको स्वीप इन और स्वीप आउट के माध्यम से बैंक अकाउंट की तरह यूज कर सकते हैं। पोस्ट ऑफिस का पैसा IPPB में लेकर आप किसी भी बैंक में भेज सकते हैं और IPPB के पैसा मंगाकर किसी भी पोस्ट ऑफिस के खाते में डाल सकते हैं। यहाँ पर आपको चार परसेंट ब्याज दर मिलती है, जो कि साल में एक बार यानी एक अप्रैल को जमा की जाती है। यह ब्याज दर आपको बैंकों से ज़्यादा मिलती है, क्योंकि बैंकों में तीन से लेकर साढ़े तीन परसेंट के बीच में ही ब्याज दर यहाँ पर अभी मिल रही है। पोस्ट ऑफिस के अंदर बचत खाते के अंदर नॉमिनेशन करवाना जरूरी होता है और जब पहली बार आप नॉमिनेशन करवाएंगे तो यह नॉमिनेशन फ्री होता है। साथ ही पोस्ट ऑफिस के अंदर दस साल से ऊपर वाला कोई भी लड़का या लड़की इस खाते को खुलवा सकते हैं। माइनर अकाउंट भी यहाँ पर अवेलेबल होता है। यहाँ पर एक बहुत ही मेजर जो सुविधा मिलती है वह यह है कि बिना कोई चेकबुक आप केवल पासबुक के माध्यम से किसी भी पोस्ट ऑफिस के अंदर प्रतिदिन का पचास हजार तक का जमा और निकासी यानी विड्रॉल भी यहाँ पर आप किसी भी पोस्ट ऑफिस से कर सकते हैं।
साथ ही यदि आपका अकाउंट साइलेंट हो जाता है तो उसको रिवाइवल भी आप करवा सकते हैं, उसका भी किसी प्रकार का कोई चार्ज यहाँ पर नहीं लगता है। सबसे बड़ी जो बात मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ POSB की, वह यह है कि यह खाता साइबर फ्रॉड के लिए काफ़ी सुरक्षित है। आपने कभी नहीं सुना होगा कि पोस्ट ऑफिस के खाते के अंदर ओटीपी बताने के बाद में पैसे निकल गए होंगे, जैसा कि बैंकों के साथ में ऐसा होता है। तो यहाँ पर आपका पैसा काफ़ी सेफ रहता है। अब सेविंग अकाउंट के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको जान लेनी चाहिए, जिसके अंदर सबसे पहला है कि जब आप बैंक के अंदर पैसा जमा करवाते हैं तो वहां पर आपको पर डे के हिसाब से ब्याज मिलता है, लेकिन पोस्ट ऑफिस के बचत खाते पर आपको महीने की 10 तारीख से लेकर अंतिम तारीख के बीच में जो भी मिनिमम बैलेंस होगा उसके ऊपर आपको उस महीने का ब्याज दिया जाएगा। यदि आप जॉइंट ए अकाउंट ओपन करवाते हैं तो दोनों ही खाता धारकों के सिग्नेचर वहां पर जरूरी होते हैं, जबकि जॉइंट बी के अंदर कोई भी व्यक्ति उसको चला सकता है। साथ ही यह खाता पूरे भारत के अंदर केवल एक ही बार खुलेगा, एक व्यक्ति एक ही अकाउंट पूरे इंडिया के अंदर रख सकता है, लेकिन इसको ट्रांसफर करवाने की सुविधा आपको यहाँ पर मिल जाती है। यदि आपका पोस्ट ऑफिस में बचत खाता है तो आपको यह भी ध्यान रखना चाहिए कि आप कम से कम तीन साल में एक बार लेन देन जरूर करें, जिससे कि आपका खाता साइलेंट नहीं हो और उसको आपको अनावश्यक रिवाइवल के लिए नहीं गुजरना पड़े। खाता खोलने के फॉर्म की लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए अब बात करते हैं कि पोस्ट ऑफिस का बचत खाता कैसे खोलें। यदि आपका पोस्ट ऑफिस में पहले से कोई खाता नहीं है, यानी कि आपकी केवाईसी नहीं हो रखी है, तो आपको दो फोटोग्राफ की आवश्यकता यहाँ पर पड़ेगी। साथ ही आपको आईडी प्रूफ के अंदर पैन कार्ड, आधार कार्ड या वोटर आईडी या पासपोर्ट आपको देना होगा। एड्रेस प्रूफ के अंदर आप Aadhaar card, ration card, voter ID, passport या इलेक्ट्रिसिटी बिल कुछ भी दे सकते हैं। इसके अलावा आपको नॉमिनी की डिटेल भरनी होगी और यदि आप अंगूठा धारक हैं, यदि आप साइन नहीं कर पाते हैं तो आपको नॉमिनी के साथ में दो गवाह भी यहाँ पर करवाने होंगे। इन सब के बाद में आपको पोस्ट ऑफिस के बचत खाते का फॉर्म भरना है और ऐसा करने के बाद में आपको पोस्ट ऑफिस में वो फॉर्म जमा करवाना होगा और वहां से आपको उसी दिन पासबुक मिल जाएगी। वीडियो को आपने यदि यहाँ तक देखा है तो एक लाइक तो बनता ही है और अपने दोस्तों के साथ में शेयर इसको जरूर करना है। Thanks for watching. नमस्कार।